तो दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं दो स्टॉक्स को और इन दोनों ही स्टॉक्स के Q2 के नतीजे आज के दिन आ चुके हैं। तो कैसे रहे नतीजे, पूरा विश्लेषण करेंगे। दोनों स्टॉक्स में क्या रणनीति होनी चाहिए, टेक्निकल चार्ट पे क्या स्थिति नज़र आ रही है, सारी चीज़ें एनालाइज करेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले देखिए, कहना चाहूँगा आज के दिन काफ़ी कंपनीज़ के रिजल्ट अनाउंस हुए हैं। Dixon Tech, Tata Consumer, Jubilant Ingrevia, IEX, Bajaj Finance, Clean Science, India Mart, Asian Paints, सभी के वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप जाके ज़रूर देखिएगा। अब चलिए पहली जो कंपनी इसके बारे में हम चर्चा करेंगे वो है दोस्तों यहाँ पर happiest minds. Happiest minds small cap या फिर आप कह सकते हैं कि small mid cap company है IT की। बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनी है। मैनेजमेंट हमेशा गाइड करता है कि 25% यहाँ पर ग्रोथ हम अगले 5 साल में यहाँ पर कंसिस्टेंट बेसिस पे हमारी आती हुई देखने को मिलेगी। तो चलिए देखते हैं क्या इस बार ग्रोथ एज एक्सपेक्टेड है या नहीं। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस यानी कि रेवेन्यू की बात करें तो आप देखिए यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर 8.1% की ग्रोथ है, जो कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, और ईयर ऑन ईयर 34.4% की ग्रोथ। तो डेफिनेटली टॉप लाइन में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। बॉटम लाइन देख लेते हैं एक बार पहले। तो बॉटम लाइन में क्यू ऑन क्यू बेसिस पे 5.4% की ग्रोथ है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 33.7% की ग्रोथ। तो definitely top line bottom line में अच्छी ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है, सिक्वेंशियल बेसिस पे भी, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स की बात की जाए तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पर हमको इम्प्रूव होते हुए देखने को मिल रहे हैं और सिक्वेंशियल बेसिस पे ऑलमोस्ट मार्जिन्स यहाँ पर मेंटेन्ड है। तो बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है ये कि यहाँ पर मार्जिन्स मेंटेन्ड है, margins year on year basis पे इंप्रूव हुए हैं, रेवेन्यू यहाँ पर अच्छी ग्रोथ है सिक्वेंशियल ईयर ऑन ईयर। साथ ही में यहाँ पर प्रॉफिट की बात की जाए तो वो भी यहाँ पर अच्छी नज़र आ रही है। और यहाँ पर और इम्पॉर्टेंट चीज़ों को अगर देखा जाए तो वो क्या है, तो वो है यहाँ पर दोस्तों अट्रिशन। अट्रिशन देखते हैं यहाँ पर किस तरीके से रहा है अब की बार हैप्पीएस्ट माइंड्स में। तो अट्रिशन की बात की जाए तो अब की बार अट्रिशन है 23.5% का और Q1 की अगर बात की जाए तो 24.4% था। तो सिक्वेंशियल बेसिस पे अट्रिशन इंप्रूव हुआ है, लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो यहाँ पर अगेन एज इंडस्ट्री लेवल की मैं बात करूँ, अगर हम कंपैरिजन करते हैं इंडस्ट्री लेवल पे तो मेरे ख्याल से 23.5 अट्रिशन यहाँ पर ठीक है, क्योंकि TCS के भी 21% के अट्रिशन थे, काफ़ी ज़्यादा अट्रिशन हमको इन्फोसिस में देखने को मिले, LTTS में देखने को मिले। उस हिसाब से हैप्पीएस्ट माइंड का अट्रिशन यहाँ पर सही नज़र आ रहा है। बाकी let's see H2 में किस प्रकार यहाँ पर हमको अट्रिशन देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर मेन क्वेश्चन है आगे क्या जो है स्थिति रहनी चाहिए बाइंग की, यहाँ पर अभी करनी है नहीं करनी। तो जैसे कि मैं आपके साथ फिर से एक बार शेयर करना चाहूँगा, स्मॉल कैप कंपनी है, स्टॉक का P 74 का है, मान लीजिए चलिए अब यहाँ पर 65 का हो जाता है या फिर 60 का 70 का हो जाता है, तो अभी भी मेरे ख्याल से महंगा स्टॉक है, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशो बिल्कुल फेवरेबल नहीं है। तो अगर आपको एलोकेशन देना है तो आपको एक स्मॉल कैप कंपनी की तरह इसमें एलोकेशन देना होगा, बहुत ज़्यादा एलोकेशन आपको नहीं देना है। ज़्यादा एलोकेशन आपको टीयर 1 ग्रुप की कंपनीज में रखना है, बाकी फिर सबसे कम एलोकेशन आपको छोटी कंपनीज में रखना है। और यहाँ पर अगर कम एलोकेशन रहेगा, आपका 5% भी रहा, तो अगर आपको 25% ग्रोथ भी मिल गई तो आपका अल्टीमेटली इवेंचुअली आपका एलोकेशन जो है ओवरऑल आपके पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म में वैसे भी बढ़ जाएगा। और जैसे जैसे बड़ी कंपनी बनेगी करेक्शंस में हम और ऐड करते रह सकते हैं फ्यूचर में। तो लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखिए, ऐसा नहीं है कि आज ही आपको पूरा जो है ट्रक भरना है, धीरे धीरे बाइंग करनी है। अब यहाँ पर नंबर्स तो अच्छे हैं, तो क्या स्टॉक में तेज़ी होगी या गिरावट होगी, तो ये तो दोस्तों देखिए मार्केट पे ही डिपेंड करता है। मेरे ख्याल से नंबर्स अच्छे हैं, नंबर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मार्जिन भी मेंटेन्ड है, सब कुछ सही है। तो यहाँ पर अगर तेज़ी होती है तो अच्छी बात है, अगर गिरावट होती है तो इसका जो सपोर्ट होगा वो होगा यहाँ पर करीब करीब, नेक्स्ट सपोर्ट होगा यहाँ पर इसका करीब करीब 900 रुपये के आसपास। तो यहाँ पर आप और इसको ऐड कर सकते हैं। अगर वहाँ से भी नीचे गिरता है तो फिर ये 800 रुपये के आसपास आएगा। तो हर 100 पॉइंट्स के गैप में यहाँ पर इसमें बाइंग की जा सकती है। अभी 1000 के लेवल पे, then फिर 900 के, फिर 800 के, तो इन लेवल्स पे आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट कर सकते हैं। कंपनी काफ़ी अच्छी है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, कंपनी का जो रेवेन्यू आ रहा है वो 96% टोटल डिजिटल रेवेन्यू आ रहा है, जो कि अपने आप में एक एज है इनके पास, क्योंकि आगे आने वाले समय में हमको डिजिटल जो रेवेन्यू है उसकी ग्रोथ डेफिनेटली बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, उसकी डिमांड डेफिनेटली ट्रांसफॉर्मेशन जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की ग्रोथ बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। तो हैप्पीएस्ट माइंड यहाँ पर एक बेहतरीन कंपनी है, अभी छोटी कंपनी है लेकिन भविष्य में बड़ी बन सकती है, तो इसको आप धीरे धीरे एक्यूमुलेट कर सकते हैं, इस लेवल पर भी कर सकते हैं और 800 तक इसमें आप SIP वे में एक्यूमुलेशन जारी रख सकते हैं। तो ये होगी हैप्पीएस्ट माइंड की बात। नेक्स्ट हम बात करेंगे ITC, one and only ITC, पूरे बाजार का एक चहेता, फॉर नेगेटिव रीजंस भी आप कह सकते हैं, फॉर पॉजिटिव रीजंस भी, क्योंकि अभी जो स्टॉक का प्राइस है वो मार्केट को यहाँ पर बीट कर रहा है, ओवरऑल इंडेक्स को बीट कर रहा है, तो ये अच्छी बात है। तो इसके भी आ चुके हैं नतीजे, चलिए नतीजों पे सीधा हम चलते हैं। तो देखिए ग्रॉस रेवेन्यू की बात करें तो ये है पिछले साल का सितंबर क्वार्टर, ये है इस साल का, और ये है सिक्वेंशियल क्वार्टर यानी कि जून का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पर डेफिनेटली हमको अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। कितनी ग्रोथ है आप देखिए यहाँ पर, ये I think crore में वैल्यू है, तो आप देखिए यहाँ पर ये करोड़ में वैल्यू है, इसको हम एक मिनट चेक कर लेते हैं। हाँ जी हाँ, तो करोड़ में वैल्यू है। तो आप देखिए कि यहाँ पर पिछले साल 14,662 करोड़ का जो रेवेन्यू था, आपकी बार बढ़ के हो चुका है 18,430 करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप देखें तो यहाँ पर अच्छी ग्रोथ है। अगर मैं परसेंटेज टर्म्स में बताऊँ आपको तो कितना हो गया, रुकिए एक बार, परसेंटेज टर्म्स में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर 25% की ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और यहाँ पर अगर हम सीक्वेंशियली देखें तो सीक्वेंशियली भी अच्छी ग्रोथ है, सीक्वेंशियली सॉरी यहाँ पर डी ग्रोथ है। 19,695 करोड़ का रेवेन्यू 18,430 करोड़ का हो गया। तो यहाँ पर आप मान के चल सकते हैं कि अराउंड 5 से 6% की हमको डिक्लाइन देखने को मिल रही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 25% की ग्रोथ यहाँ पर काफ़ी लाजवाब है। बॉटम लाइन की बात कर लेते हैं भैया, बॉटम लाइन की क्या ग्रोथ है। तो प्रॉफिट फॉर the period अगर आप देखें तो ये है 3763 करोड़ का प्रॉफिट 4670 करोड़ का हो चुका है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पर अच्छी ग्रोथ है। और अगर आप यहाँ पर परसेंटेज टर्म्स में देखें तो प्रॉफिट में ग्रोथ करीब करीब यहाँ पर 24% या 25% के आसपास की आती हुई देखने को मिलेगी। सिक्वेंशियल बेसिस पे जो ग्रोथ है प्रॉफिट में वो यहाँ पर ऑलमोस्ट 5% के आसपास देखने को मिल रही है। तो टॉप लाइन बॉटम लाइन में अच्छी ग्रोथ है। मार्जिन्स की बात करें तो आपकी और मार्जिन्स इनके रहे हैं 36% के, ऑलमोस्ट 36, अप्रॉक्स 36% के आसपास। तो अगर हम सिक्वेंशियली यहाँ पर देखते हैं पिछले साल कितने थे 36 के, तो मार्जिन्स मेंटेन किए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और सिक्वेंशियल बेसिस पे मार्जिन्स यहाँ पर 3% से एक्सपेंड होते हुए नजर आए हैं, तो पॉजिटिव है। तो अगेन एक बार फिर से कहना चाहूँगा दोस्तों, ITC ने यहाँ पर ऑल राउंड ग्रोथ दिखाई है। अब ये तो हमने चलिए ओवरव्यू ले लिया, अब मैं आपको दिखाता हूँ सेगमेंट की ग्रोथ। तो देखिए सिगरेट की ग्रोथ 23% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे है। अदर्स यानी कि जो इनका मेन टर्न अराउंड हो सकता है ITC के लिए वो है इनका FMCG का बिजनेस, जो कि हो सकता है भविष्य में डीमर्ज हो जाए। यहाँ पर आइए 21% की ग्रोथ, होटल्स में 82% की ग्रोथ, एग्री में 44% की ग्रोथ, पेपर बोर्ड में 25% की ग्रोथ। तो ऑल अक्रॉस the board हमको यहाँ पर ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है। तो एक्सीलेंट नंबर्स है मेरी तरफ से अगर मैं कहना चाहूँ तो ITC के ये जो परफॉर्मेंस है स्टॉक प्राइस में भी ऑलरेडी हमको दिख ही रही है। तो एक बार अगर हम FMCG के मार्जिन्स की बात कर लेते हैं, चलिए एक बार मार्जिन्स भी देख लेते हैं कि यहाँ पर ITC के जो FMCG के मार्जिन्स हैं, जो FMCG की ग्रोथ है वो कैसी रही है, क्योंकि इसी पे सभी का फोकस रहता है, मेरा भी फोकस रहता है। मैं तो इसमें काफ़ी निचले स्तरों से इन्वेस्टेड हूँ ऑलरेडी। तो आप देखिएगा तो मार्जिन्स यहाँ पर, सेगमेंट मार्जिन्स यहाँ पर लगातार इंप्रूव हो रहे हैं। अब की बार 9.5% के हैं और पिछले क्वार्टर में थे 10% के, तो ऑलमोस्ट मेंटेन किए हैं मार्जिन FMCG segment के, और सीक्वेंशियल बेसिस पे 7.8 से बढ़ के 9.5 हो चुके हैं। थोड़ा मैं बड़ा करता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखे। तो देखिए 7.8% के मार्जिन 9.5% हो चुके हैं और 10% 9.5%, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मेंटेन्ड है, सीक्वेंशियल बेसिस पे मार्जिन इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं। और प्रॉफिट की बात करें तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो भी हमको अच्छा खासा बढ़ता हुआ नज़र आया है। जैसे हमने देखा अभी जैसे कि मैंने आपको अभी सेगमेंट रेवेन्यू दिखाया था, तो यहाँ पर भी 25% के आसपास की हमको ग्रोथ देखने को मिल, 18% की यहाँ पर हमको ग्रोथ देखने को मिल रही है प्रॉफिट में। और रेवेन्यू में अगर हम देखें तो रेवेन्यू में 21% की ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अक्रॉस the board हमको यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल रही है। और जो ये स्टॉक का प्राइस है वो हमको काफ़ी टाइम से भागता हुआ देखने को मिल रहा है। आप देखिए काफ़ी रनअप हो चुका है। अगर मैं इसका एक लॉन्ग टर्म चार्ट देखूं, वीकली चार्ट देखूं, तो देखिए अपने ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई के आसपास ये स्टॉक चल रहा है। काफ़ी इसने तपाया लोगों को, लेकिन फाइनली अब ये स्टॉक जो है चल रहा है, मार्केट को बीट कर रहा है, इंडेक्स को बीट कर रहा है। इसका ऑल टाइम हाई 365 के आसपास है, लेकिन एक अच्छा खासा यहाँ पर रेजिस्टेंस था, इसको यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट दे दिया है। ये जो है इसका मैं अगर मार्क करना चाहूँ तो देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन में यहाँ पर लगाना चाहूँगा तो ये इसका एक रेजिस्टेंस था 323 का लेवल, तो इसको अभी ब्रेक कर दिया, इसके ऊपर स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ से फ्रेश रैली आ सकती है, अपने ऑल टाइम हाई को स्टॉक टच कर सकता है। तो ITC पे बने हुए हैं तो बने रहिए, फ्रेश बाय करना है तो थोड़ा थोड़ा आप बाय कर सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा ग्रोथ एक्सपेक्टेड मत रखिएगा यहाँ पर। जब तक इनका FMCG का एक सेपरेट बिजनेस जो है लिस्ट नहीं होगा, डीमर्ज नहीं होगा, तब तक यहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं आएगी, क्योंकि सिगरेट का बिजनेस एक कहीं ना कहीं ओवरहैंग रहता है, रेगुलेटरी ओवरहैंग रहता है सिगरेट के बिजनेस पे। तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ एक्सपेक्ट मत कीजिए जब तक यहाँ पर डीमर्जर नहीं होते हैं, तब तक यहाँ पर ग्रोथ एक्सपेक्टेड नहीं है। तो आप इसको एक कंसिस्टेंट जो है डिविडेंड पेइंग कंपनी के रूप में रख सकते हैं, जहां पर आप 12% के आसपास की ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं और 3% डिविडेंड एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उस हिसाब से इस कंपनी को पोर्टफोलियो में रखिए। अगर ये आपके लिए पैरामीटर्स में फिट नहीं होती है तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों एनालिसिस ITC और हैप्पीएस्ट माइंड का। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, कोई डाउट क्वेश्चन है तो क्वेश्चन जरूर पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, और प्रीवियस वीडियोस भी जाके ज़रूर देखिएगा, सभी वीडियोस में काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.